आप देख रहे हैं धर्म शिक्षा। आइए जानते हैं aaj ka panchang.
मित्रों, ओम श्री गणेशाय नमः। आइए जानते हैं रविवार यानी कि 26 मई 2024 का संपूर्ण विस्तृत और सटीक पंचांग को जानते हैं। हमारा जो पंचांग का वीडियो है वो विभिन्न संस्कृत विश्वविद्यालय से छपने वाले पंचांग पर आधारित है, तो इसे दिव्य पंचांग को जानने के लिए हमारे साथ वीडियो में अंत तक बने रहिए। और वीडियो पसंद आए, जानकारी अच्छी लगे तो इसे लाइक तो जरूर करें, साथ ही कमेंट बॉक्स में जय श्री गणेश जरूर लिखें। मित्रों, आज का संपूर्ण पंचांग हम जानें उससे पहले आइए हम सभी मिलकर एक बार शुभकामना उन लोगों को दे दें जिनका आज जन्मदिन है। आपको जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाएं भगवान गणेश की कृपा से आपके जीवन के सभी प्रकार के बाधाओं का अंत हो। साथ ही साथ जिनका भी आज मैरिज एनिवर्सरी है उन्हें भी मैरिज एनिवर्सरी की हार्दिक शुभकामनाएं। भगवान शिव और माता पार्वती की तरह आप दोनों की जोड़ी हमेशा यूं ही बनी रहे। साथ ही साथ जो कोई व्यक्ति इस पंचांग को देख रहे हैं यानी कि आप, आपके लिए मैं आज के इनके मंगलमय होने की कामना भगवान गणेश से करता हूँ। तो इन्हीं शब्दों के साथ आइए चलिए जानते हैं रविवार 26 मई 2024 का संपूर्ण विस्तृत और सटीक पंचांग को जानते हैं। आज है विक्रम संवत 2081, शक संवत 1946, कली संवत 5126 रहने वाला है। माह ज्येष्ठ माह चल रहा है आजकल, पक्ष कृष्ण पक्ष चल रहा है, ऋतु ग्रीष्म ऋतु, आयन उत्तरायण रहने वाला है। तिथि आज की रहेगी तृतीया, शाम के पाँच बजकर पैंतालीस मिनट तक, तदुपरांत चतुर्थी तिथि आरंभ हो जाएगी। नक्षत्र मूल रहने वाला है, मूल नक्षत्र दिन के दस बजकर सैंतीस मिनट तक रहने वाले हैं, तदुपरांत पूर्वाषाढ़ नक्षत्र आरंभ हो जाएगा। करण वणिज रहेगा, वणिज करण सुबह के छह बजकर नौ मिनट तक, तदुपरांत विष्टिकरण यानी कि भद्रा आरंभ होगा जो कि शाम के पाँच बजकर पैंतालीस मिनट तक रहने वाला है। तदुपरांत वावकरण आरंभ होगा जो कि अगले दिन सुबह के पाँच बजकर आठ मिनट तक रहने वाला है। और कल फिर वालवकरण चलेगा सूर्योदय के साथ ही। योग साध्य रहने वाले सुबह के आठ बजकर पचास मिनट तक, तदुपरांत शुभ योग आरंभ हो जाएगा। दिशाशूल पश्चिम दिशा में, पश्चिम दिशा में किसी भी खास प्रयोजन से यात्रा आरंभ ना करें, यहाँ पे आपको नुकसान हो सकता है। अगर आप हर रोज यात्रा करते हैं फिर तो कोई बात नहीं है, अगर बहुत जरूरी हो यात्रा करना ही पड़े तो क्या करें, नासिका का जो भी स्वर चल रहा हो, नाक में जैसे भी सांस ले रहे हैं आज, वो वाला पैर अपने मुख्य द्वार से पहले निकालना है आप लोग आपको और अपनी यात्रा आरंभ करनी है। शुभ खाद्य आज का पान रहने वाला है, पान का छोटा टुकड़ा भी खाकर यात्रा आरंभ करेंगे तो आपके कार्य बनेंगे। पान नहीं खाते हैं तो पान को अच्छे से पैक करके पॉकेट में रख के यात्रा करें। चंद्र राशि धनु रहने वाली है। आज जिन बच्चों का भी जन्म होगा उन सब की राशि जो है वो धनु ही रहने वाली है। व्रत त्योहार में संकष्टी गणेश चतुर्थी का व्रत है। सर्वार्थ सिद्धि योग दिन के दस बजकर सैंतीस मिनट तक रहने वाला है। सूर्य राशि वृष राशि, सूर्य नक्षत्र रोहिणी नक्षत्र, सौर माह ज्येष्ठ माह रहने वाला है। सूर्योदय और चंद्रोदय की स्थिति पर एक नजर डालते हैं तो सूर्योदय होगा सुबह के पाँच बजकर पच्चीस मिनट पे, सूर्यास्त शाम के सात बजकर ग्यारह मिनट पे, चंद्रोदय रात्रि के दस बजकर बारह मिनट पे, चंद्रयास्त सुबह के सात बजकर उन्नीस मिनट पे होने वाला है। ये तो थी सूर्योदय और चंद्रोदय की बात। आइए एक नज़र आज के Shubh Choghadiya की स्थिति पर नजर डालते हैं। आज का शुभ समय दिन के दो बजकर एक मिनट से लेकर दिन के तीन बजकर चौवालीस मिनट तक रहने वाला है।
चर समय की बात करें सुबह के सात बजकर आठ मिनट से लेकर सुबह के आठ बजकर इक्यावन मिनट तक। लाभ समय सुबह के आठ बजकर इक्यावन मिनट से लेकर दिन के दस बजकर चौंतीस मिनट तक। अमृत समय आज का दिन के दस बजकर चौंतीस मिनट से लेकर दिन के बारह बजकर अट्ठारह मिनट तक रहने वाला है। ये तो थी आज की Shubh Choghadiya. आइए एक नज़र आज के राहु काल और गुलिक काल की स्थिति पर नजर डालते हैं। राहु काल शाम के पाँच बजकर अट्ठाईस मिनट से लेकर शाम के ही सात बजकर ग्यारह मिनट तक रहने वाला है। ये एक अशुभ समय होता है, इसमें कोई भी नया कार्य आरंभ नहीं करना चाहिए। गुलिक काल दिन के तीन बजकर चौवालीस मिनट से लेकर शाम के पाँच बजकर अट्ठाईस मिनट तक। प्रदोष काल शाम के सात बजकर ग्यारह मिनट से लेकर रात्रि के नौ बजकर चौदह मिनट तक। निशित काल देर रात्रि में ग्यारह बजकर सत्तावन मिनट से लेकर देर रात्रि में ही बारह बजकर अड़तीस मिनट तक। अभिजीत मुहूर्त की बात करें तो ये एक शुभ मुहूर्त होता है, रहने वाले शुभ दिन के ग्यारह बजकर पचास मिनट से लेकर दिन के बारह बजकर पैंतालीस मिनट तक। इस समय में कोई भी छोटा मोटा कार्य है आपका तो उसे आरंभ किया जा सकता है। विजय मुहूर्त दिन के दो बजकर छत्तीस मिनट से लेकर दिन के तीन बजकर इकतीस मिनट तक। गोधली मुहूर्त शाम के छह बजकर उनसठ मिनट से लेकर शाम के सात बजकर तेईस मिनट तक। ब्रह्म मुहूर्त आज का सुबह के चार बजकर दो मिनट से लेकर सुबह के पाँच बजकर चौबीस मिनट तक रहने वाला है। आज के लग्नों की चर्चा कर लेते हैं तो वृषभ लग्न सुबह के चार बजकर अड़तालीस मिनट से लेकर सुबह के छह बजकर चौवालीस मिनट तक रहने वाला है। मिथुन लग्न सुबह के छह बजकर चौवालीस मिनट से लेकर सुबह के ही आठ बजकर उनसठ मिनट तक रहने वाला है। कर्क लग्न दिन के आठ बजकर उनसठ मिनट से लेकर दिन के ग्यारह बजकर उन्नीस मिनट तक। सिंह लग्न दिन के ग्यारह बजकर उन्नीस मिनट से लेकर दिन के एक बजकर सैंतीस मिनट तक। कन्या लग्न दिन के एक बजकर सैंतीस मिनट से लेकर दिन के तीन बजकर चौवन मिनट तक रहने वाला है। तुला लग्न शाम के तीन बजकर चौवन मिनट से लेकर शाम के छह बजकर चौदह मिनट तक रहने वाला है। और वृश्चिक लग्न शाम के छह बजकर चौदह मिनट से लेकर रात्रि के आठ बजकर तैंतीस मिनट तक रहने वाला है। तो मित्रों, यहाँ पर मैंने आपको आज का संपूर्ण विस्तृत और सटीक पंचांग बताया है। इसी तरह की अन्य ज्ञानवर्धक वीडियो के लिए जुड़े रहिए धर्म शिक्षा के साथ और देखते रहिए धर्म शिक्षा। जय माता दी।